लास्ट संडे प्यारो हमने सीखा था बोने और काटने का सिद्धांत या तो नियम जो परमेश्वर ने अपने लोगों को, लोगों के लिए बनाया है, और उसमें ही कुछ बातें आज हम आगे सीखने जा रहे हैं। लास्ट संडे हमने सीखा था प्रभु ने जब इस पृथ्वी पर जल प्रलय आया और उसके बाद फिर से प्रभु ने इस संसार को आगे बढ़ाना शुरू किया नोहा और उसके परिवार के द्वारा, तब नूह को ये प्रॉमिस, ये वचन, ये नियम दिया गया था, अब से जब तक पृथ्वी है तब तक ये नियम लागू होगा। कौन सा नियम? बोने का और काटने का। बिना बोए, हमने सीखा था, बिना बोए, बिना बीज बोए हम फल की आशा नहीं रख सकते। हमने इसहाक के जीवन से सीखा था, जिसके लिए हम पढ़ते हैं और जो आशीष प्रभु ने उसे दी, वो आशीष को देखकर हम प्रभु से मांगते, प्रभु तू रहोबोत का खुदा, तूने इसहाक को आशीष दी, तो मुझे भी आशीष दे, तू मुझे फैला, मुझे बढ़ा। लेकिन वही इसहाक जो रहोबोत के खुदा के द्वारा आशीषित हुआ, वो समय फलने फूलने का, आशीषित होने का देखे। उससे पहले हमने लास्ट टाइम पढ़ा था उत्पत्ति 26 और 12 में, वहां लिखा था इसहाक ने जोता और बोया। इसहाक ने बीज बोया, मेहनत करे। आप, अ, किसान को देखो, वो बारिश के लिए, सीजन के लिए वेट करेगा और लगेगा कि भाई अब बारिश आने वाली है, वो अपने खेत को प्रिपेयर करेगा, खेत को अच्छी रीति से वो जमीन को तैयार करने के बाद वो बारिश की वेट करता है, और जब उसे लगता है प्रॉपर टाइम आ गया, तुरंत वो बीज बोना शुरू कर देता है, मेहनत करता है। वो धूप नहीं देखता, बारिश नहीं देखता, टाइम कितना जाता है वो नहीं देखता। हम कुछ समय पहले गांव में जाते थे और वो समय में, अ, बीज बोने का टाइम था, और हम लोगों के, लोगों से पूछते, दोपहर में लगभग ऑलमोस्ट लोग गायब थे, कहाँ गए थे? वो बोल रहे थे हमें खेतों में हम बीज बोने के लिए गए थे। बारिश के समय में वो लोग पूरे भीगते हुए बीज बोते रहते थे और तब जाकर वो फसल को काटते थे, है ना। हमें अगर फसल पानी है, फल पाना है, रिवॉर्ड पाना है, आशीष पानी है, जरूरी है हम हमारे जीवनों में भी बीज बोते रहे। और हमने आपको सिखाया था बीज अलग-अलग हो सकते हैं। बीज मतलब आपके पैसे, पैसे रूपी बीज हो सकता है, आपकी प्रार्थना रूपी बीज हो सकता है, आपकी मेहनत रूपी बीज हो सकता है, समय रूपी बीज हो सकता है, विश्वास रूपी बीज हो सकता है, कुछ भी हो सकता है वो बीज। लेकिन बीज बोए बगैर फल नहीं पाओगे। किसान बैठा रहे, वो मेरी जोरदार फसल मेरे खेत में आ जाएगी, आ जाएगी। बिना बोए बीज फसल उगने वाली है? नहीं उगने वाली। हम विश्वासी सिर्फ प्रभु का धन्यवाद कर, प्रभु तो आशीष देने वाला खुदा, तो अच्छी जॉब देने वाला खुदा, तू पढ़ाई में अच्छे से पास करने वाला खुदा, तू यहोवा यिरे पूर्ति करने वाला खुदा, और कुछ ना करे, हाथ पर हाथ देकर बैठे रहे, बीज अगर नहीं बोते तो प्यार हो सकता है, हो नहीं, पूरी संभावना है, हंड्रेड परसेंट यही होगा, आप खाली हाथ ही रहोगे, क्योंकि ये नियम जो प्रभु ने शुरुआत से ठहराया है वो नियम के अनुसार आप नहीं चलते। हमने सीखा था हमें हमारे जीवन को लेकर अच्छे बीज को बोना है। हमने देखा था लाइफ के लिए क्या बो रहे हैं। आज अगर हमारे जीवन के लिए हम अच्छे बीज नहीं बो रहे, ये जीवन आप बिगाड़ कर रख दोगे। अगर आप ये जीवन के लिए कड़वे दाने बो रहे हो। हमने देखा था वचन, वचन के द्वारा जो शरीर के लिए बोता है वो विनाश की कटनी काटेगा। शरीर के लिए मतलब पाप को बोता है, प्रभु को जो नहीं पसंद वो बोता रहता है, उसमें मजा लेता रहता है हर रोज, और फिर आशा रखता है ये मेरा जीवन बहुत खूबसूरत हो जाए। कहां से होगा? क्योंकि आपने शरीर को जो भाता था वो बोया, शरीर ने जो मांगा वो बोया, मन ने जो चाहा वो बोया, खुद की इच्छा में जो आया वो बोते रहे। प्रभु की इच्छा, प्रभु को क्या भाता है वो बोना तो आप बाजू पर रख दिए। प्रभु का वचन कहता है जो शरीर के लिए बोता है वो विनाश की कटनी काटेगा। कल जाकर क्या काटना है? कल जाकर क्या फसल उगेगी? शरीर के लिए बोया है, पाप में जिए है, पाप में आनंद मनाया है, पाप बोया है, कल जाकर विनाश ही काटोगे, नुकसान ही काटोगे, क्योंकि बोया है। नीम का बीज बोकर हम अच्छे कोई एप्पल या ऐसे कोई फ्रूट की आशा नहीं रख सकते। नीम का कड़वा भी बोया है तो कड़वा ही फल तो उगेगा ना।
वहाँ जामुन तो नहीं लगने वाले, क्योंकि आपने नीम का फल बोया। आप अपने जीवन में क्या बो रहे हो आज, वो कल आपका जीवन कैसा होगा वो तय करेगा। हमने सीखा था हमारे फैमिली के लिए हम क्या बोल रहे हैं, हमारे परिवार के लिए क्या प्रार्थना रूपी बीज बो रहे हो। हमने गवाही दी थी वो बहन की, उनके हस्बैंड के लिए उन्होंने बहुत दुआ करे। एक गुंडा किस्म का आदमी आज प्रभु का दास है। क्यों? उनकी वाइफ ने अपने परिवार को बचाने के लिए हथियार ना, अब क्या करो। कई बहनें बोलती है भाई ये तो कुत्ते की दुम जैसे है ना, कभी से सीधे नहीं होंगे, ये टेढ़े ही रहेंगे। आ तो वो जो बोगे वो टेढ़े रहेंगे, ये आपका विश्वास आपने बोया आज, तो आपके हस्बैंड, आपके बेटे बेटी टेढ़े ही रहेंगे। आज जो बो रहे हो वो ही कल काटोगे। हमने देखा था वो बहन ने विश्वास का बीज बोया, मेरा हस्बैंड क्यों गुंडे किस्म के व्यक्ति क्यों ना हो, मेरे परमेश्वर उनको बदल सके। उन्होंने दुआ करी, उन्होंने उपवास किए, विश्वास रखा और परिवार के लिए उन्होंने बोए हुए बीज को आज फसल के रूप में वे काट रहे हैं। अब अपने परिवार के लिए कौन से बीज बो रहे हो? मेरे पापा जब मैं परमेश्वर में नहीं था, मैं तो अपने जीवन में व्यस्त था, मेरे और ही कुछ ख्वाब थे। मेरे पापा हमें याद है, हम, हम तीनों बच्चों के लिए बारंबार कई बार हमने देखा है, वो पास के साथ प्रभु के चरणों में बैठते, दुआ करते और फिर अभिषेक तेल करके हमारे सिर पर लगाते थे। सालों तक दुआएँ की उन्होंने। किसी ने बीज बोया था, आज फल उगा है। हालेलुया। आप अपने बच्चों के लिए क्या बीज बो रहे हो? आप अपने हस्बैंड के लिए, अपने वाइफ के लिए। हमने देखा था हमारी लाइफ के लिए हमें अच्छे बीज बोना है। हमने देखा था हमारे परिवार के लिए हमें अच्छे बीज बोना है। हमने देखा था हमारे फाइनेंस के लिए प्यारो। हमने पढ़ा था वचन, वचन से, कुछ लोग पाते इसलिए नहीं है क्योंकि वे लोग देते नहीं। लूका 6 और 38 में लिखा है, give and it shall be given unto you. आप दोगे तो दिया जाएगा। कुछ लोग अभी भी जो प्रभु का हिस्सा है वो अलग नहीं करते, प्रभु का जो भाग है वो अलग नहीं करते और इसलिए आशीषित नहीं रहते प्यारों। अभी भी हम गरीबों को मदद नहीं करते, अभी भी हम हमारे विषय में ज्यादा सोचते और प्रभु के काम और गरीब, विधवा, विधुर, जरूरतमंद लोगों के विषय में शायद कम सोचते होंगे। अगर आपको आर्थिक रीति से आशीष, आशीषों को देखना है, वो फल पाने के लिए बीज क्या है? प्रभु के लिए देना, दशमांश देना, गरीबों को मदद करना प्यारो।
ये बीज आप बोओगे तब आप आर्थिक आशीषों को देखोगे। आइए आज कुछ हम आगे सीखने जा रहे हैं। नीति वचन चौदह और तेईस यहाँ पर हम रखेंगे, हम मिलकर पढ़ेंगे। आप अपने जॉब में, अपने बिजनेस में, अपने करियर में, अपनी पढ़ाई में अच्छे फल को पाना चाहते हो तो ये वचन को ध्यान से सुने। कितने लोगों को अच्छी जॉब चाहिए? सैलरी बढ़े, बिजनेस बढ़े, नहीं चाहिए बाकी के लोगों को? प्रमोशन चाहिए, पढ़ाई में अच्छे मार्क्स आए, है ना? तो ये बातों को हमें सीखनी है प्यारो। ये बीज को हमें बोना है। आइए पढ़े नीति वचन चौदह और तेईस। वचन क्या कहता है? मिलकर पढ़े। परिश्रम से सदा लाभ होता है, परंतु बकवाद करने से केवल घटी होती है। फिर से बोलिए, परिश्रम से सदा सदा लाभ होता है। हालेलुया। अगर आप अच्छी जॉब पाना चाहते हो या तो और आपकी सैलरी बढ़े, इनकम बढ़े, आप ये चाहते हो, आप अपन अपने अभ्यास में अच्छा फल पाना चाहते हो, सफलता रूपी अपने बिजनेस में सफल होना चाहते हो, तो ये चाबी है प्यारो। ये चाबी है। क्या चाबी है? परिश्रम से सदा लाभ होता है। हमें परिश्रम करना है प्यारो। हम बैठे रहकर अच्छी जॉब या तो जॉब में प्रमोशन या तो अच्छी इनकम कभी नहीं पा सकेंगे। हम बैठे रहकर पढ़ाई में सफलता कभी नहीं पा सकेंगे। अगर हमें कल को हमारी जॉब में, बिजनेस में, पढ़ाई में या ऐसे कोई भी क्षेत्र में सफलता रूपी फल को खाना है तो आज क्या करना पड़ेगा? बीज बोना पड़ेगा। कौन सा बीज? परिश्रम से सदा लाभ होता है। परिश्रम रूपी बीज को हमें बोना पड़ेगा। एक बहन की गवाही हम देना चाहते हैं, डॉक्टर इवेंजलिन, आप प्लीज उनका फोटो दिखाएगा। एक लैंप के पास उन वो बैठे हुए हैं। डॉक्टर इवेंजलिन, ये आपने पीवी सिंधु का नाम सुना है? पीवी सिंधु वो कौन है? इंडिया की बैडमिंटन प्लेयर है, जिन्होंने पहली बहन है, पहली लेडी है, वुमेन है, जिन्होंने ओलंपिक में दो बार मेडल जीते। और ये वही है बैडमिंटन प्लेयर जिन्होंने भारत को ब्रॉन्ज मेडल भी ओलंपिक में दिलाया है। और ये जो डॉक्टर इवेंजलिन है, बड़ा करेगा प्लीज, ये जो डॉक्टर इवेंजलिन है वे उनकी फिटनेस ट्रेनर है, फिजियोथेरेपिस्ट है। और इनके विषय में हम कुछ पढ़ रहे थे प्यारो, जो आपको बताना चाहते हैं।
ये जो डॉक्टर इवेंजलिन है वो एक नॉर्मल फैमिली से आते हैं, हमारे जैसे ही उनका फैमिली था। उनकी फाइनेंशियल कंडीशन इतनी अच्छी नहीं थी, इतने पैसे नहीं थे, उनको कार्डियक सर्जन बनना था, लेकिन क्योंकि पैसे नहीं थे उनको कॉम्प्रोमाइज करना पड़ा। इनके परिवार ने जैसे तैसे उनको एज ए फिजियोथेरेपिस्ट वो जॉब पाए, इसलिए डॉक्टर की डिग्री पाए, फिजियोथेरेपिस्ट की डिग्री, इसलिए उनको एडमिशन दिलवाया। इनके पिता ने प्यारो अपना बाइक बेचा, इनके पास फीस भरने के पैसे नहीं थे। इनके पिता ने बीस हजार में अपना बाइक बेच डाला, बुलेट, ताकि इनकी फीस भरी जाए। ऐसे कठोर अव-, अ, गरीब अवस्था में, बहुत ही खराब अवस्था में इन्होंने पढ़ाई करी है प्यारो। पैसे नहीं थे, माँ बाप ने जो भी आया बेच कर इनकी पढ़ाई करवाई। इनकी बड़ी सिस्टर ने वो खुद नहीं पढ़ पाई, लेकिन इनको बोला तू पढ़ना, मैं तुझे सपोर्ट करूंगी। आप में से कितने माँ बाप हैं जो बच्चों के लिए, उनकी पढ़ाई के लिए आज बीज बो रहे हो? कठिनाई, अ, कठिनाई उठाकर भी बेटा पढ़, मैं तेरी फीस भरूंगा। है ऐसे माँ बाप? कुछ माँ बाप ऐसे नहीं होता, जाने दो। इनके माँ बाप ऐसे नहीं थे, बीज बोया, मेहनत करी, जो भी था बेचते रहे, एक एक चीज बेच डाली, इवन बुलेट बाइक बेच डाली ताकि इनकी बेटी की फीस भर पाए। और प्रभु का धन्यवाद, ये डॉक्टर इवेंजलिन बहुत सिंसियर थे। इन्होंने देखा कि मेरे माँ बाप मेरे लिए सब कुछ खर्च कर रहे हैं, मेरी बड़ी बहन खुद पढ़ी नहीं, मुझे पढ़ाने के लिए सारी इनकम को खर्च कर रही है। इन्होंने देखा मुझे भी परिश्रम करना होगा ताकि मेरे लिए जो मेरे माँ बाप कर रहे हैं वो वेस्ट ना हो जाए। आपको पता है कितना समय पढ़ते थे? सोलह घंटा इन्होंने पढ़ाई करी, सिक्सटीन आवर्स। दिन के चौबीस कलाक होते हैं ना, ट्वेंटी फोर आवर्स, उसमें से सोलह घंटे ये पढ़ाई करते थे। क्यों? ताकि उन्होंने, उनके माँ-बाप ने, उनके माता-पिता ने इनके पीछे जो पैसे लगाए, जो आशा अरमान लगाए, वो वेस्ट ना हो जाए। परिश्रम के बगैर लाभ नहीं है। आप में से कितने बच्चे पढ़ाई में एक दो घंटा भी बैठते हो? हम आशा बड़ी, मुझे डॉक्टर बनना है, मुझे पायलट बनना है, मुझे ये वो कुछ भी पूछो, नाम तो बड़े बड़े लेते हैं, परिश्रम कहाँ है? अरे बीज तो बोइए, है ना बच्चों, आपको बीज बोना है, मेहनत करनी है, परिश्रम करनी है पढ़ाई में। ये डॉक्टर यूं ही नहीं बने, सोलह घंटा, सोलह, सोलह घंटे तक ये दिन के पढ़ते थे प्यारो।
बहुत कठिनाइयों के बाद इन्होंने फिजियोथेरेपिस्ट की डिग्री हासिल करी। इनको जॉब नहीं मिल रही थी, लेकिन उनका विश्वास था प्रभु जो भी मुझे देगा वो बेस्ट देगा। वो अपनी पढ़ाई में अव्वल रहे और थोड़े समय के लिए ये परमेश्वर ने उनको सफलता दिलाई और पीवी सिंधु के पर्सनल फिजियोथेरेपिस्ट बने। हालेलुया। आज वे पीवी सिंधु के साथ देश और विदेश में घूमते हैं। वो खुशी से कह रही थी, मेरी पढ़ाई के लिए मेरे पापा को बुलेट बेचना पड़ा, हमारे पास पैसे नहीं थे, आज मैं मुफ्त में देश विदेश घूमती हूँ दूसरों के पैसे से। और ये कहती है जब भी पीवी सिंधु बैडमिंटन की कोई भी उनकी, अ, अ, कोई भी उन, उनका, अ, ओलंपिक या कोई भी ऐसा गेम रहता है, वो बोलती है मैं उनके बैडमिंटन को हाथ में लेकर उनके पास जाकर उनके लिए दुआ करती हूँ। हालेलुया। और ये पीवी सिंधु वो बहन है जिन्होंने, एकमात्र बहन ऐसी है जो ओलंपिक में दो-दो मेडल लेकर आई है। कौन है पीछे? एक बहन जिन्होंने 16 घंटा मेहनत की, 16 घंटे पढ़ते रहे ताकि अपने माँ-बाप के अरमानों को वो पूरा कर पाए। माँ-बाप ने जो उनके पीछे खर्चा किया था वो वेस्ट न हो जाए। आपको बच्चों पता है आपके माँ-बाप आपकी फीस कैसे भरते हैं? आपको वो कभी नहीं बताएंगे कैसे आपकी फीस भरी जाती है। कष्ट उठाते आपके माँ-बाप, दिन रात मेहनत करते, घर के काम करते आपकी फीस को भरने के लिए, आपको अच्छे स्कूल बैग दिलाने के लिए, आपकी हर खुशी को पूरा करने के लिए। क्या आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो? या यूथ को मैं पूछना चाहता हूं, आप कितनी मेहनत करते हो? आपको कोई भी पूछे, आप बोल दे मुझे डॉक्टर बनना, इंजीनियर बनना, फलाना बनना, कितने घंटे आप पढ़ते हो? कितनी मेहनत करी आपने? आपके माँ-बाप आपके पीछे पैसे लगा रहे हैं और आप समय बर्बाद कर रहे हो। अगर आप पढ़ते नहीं हैं तो बेहतर है काम करिए। माँ-बाप तो अंधेरे में नहीं रहेंगे, आशा लगाकर नहीं बैठे रहेंगे कि कुछ मेरा बेटा बेटी पढ़ रहा है, कल जाकर कुछ अच्छा करेगा। आप तो टाइम वेस्ट कर रहे हो। प्यारो, परिश्रम के बगैर लाभ नहीं है। आपको मेहनत करनी ही पड़ेगी प्यारो। आज आप पढ़ाई में परिश्रम रूपी बीज को बोइए ताकि कल जाकर सफलता रूपी आशीष को, फल को आप पा सको। आमीन। हाथ उठाकर कहे, हर एक स्टूडेंट जो लोग जॉब कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, हाथ उठाकर कहे प्रभु तू मुझे अनुग्रह दे, तू मेरे बेटे बेटियों का अनुग्रह दे। बच्चे आप कहे प्रभु तू मुझे अनुग्रह दे ताकि मैं परिश्रम रूपी बीज को बोता रहूँ, परिश्रम रूपी बीज को बोती रहूँ, ताकि कल जाकर आशीष रूपी फल खा सको। आमीन। ये पीवी सिद्धू ने प्यारो परिश्रम रूपी बीज को बोए, सॉरी डॉक्टर इवेंजलिन ने परिश्रम रूपी बीज बोया, आज उसके फल को वे खा रहे प्यारो। एक और गवाही हम आपको बताना चाहते हैं। लोरेथा एक बहन है, अफ्रीकन बहन है, उनकी गवाही हम आपको बताना चाहते हैं। लोरेथा, ये बहन ग्रेजुएशन कर रहे थे, क्लिनिकल मेंटल हेल्थ पर जो काउंसलिंग होता है उसको लेकर ये ग्रेजुएशन कर रहे थे। ये नहीं, दूसरी है, ओके वही। और ये जब ग्रेजुएशन कर रहे थे, इनकी परिस्थिति इतनी अच्छी नहीं थी, तो ये काम करते, पढ़ाई करते करते एज ए टीचर भी काम कर रहे थे। और जब ये जॉब कर रहे थे तब ही पेंडेमिक आया, ये कोविड का टाइम आया, और इनको बहुत चिंता सताने लगी कि अब उनकी जॉब का क्या होगा, क्योंकि उस पर ही पूरा खर्चा निकल रहा था। अभी तो वो पढ़ रहे थे, उनका ग्रेजुएशन चल रहा था, पढ़ाई करते करते जॉब भी कर रहे हैं ताकि पढ़ाई वो कर पाए, है ना। परिश्रम करते थे। अब में से कुछ लोग बोलते हो भाई मेरे पास पैसे नहीं है पढ़ाई के, काम करे, कुछ ना कुछ काम करे ताकि आप अपनी पढ़ाई को सपोर्ट कर पाओ। जब पेंडेमिक आए ये सोचने लगे कि मैं क्या करूं, ये पेंडेमिक के टाइम में अगर मेरी पढ़ाई छूट गई, मेरी जॉब छूट गई, तो मेरी पढ़ाई कैसे चालू रहेगी। और ऐसा हुआ कि उनको स्कूल से बताया गया कि एटलीस्ट ये साल तक आपकी जो जॉब है वो हम कंटिन्यू करते हैं, आपको ऑनलाइन पढ़ाना रहेगा, ये साल तक आपको दिक्कत नहीं है। इन्होंने ऑनलाइन पढ़ाना शुरू किया और वो इनकम से वो पढ़ाई भी करते गए। एक समय आया, प्रभु ने उनसे बात की कि ये पेंडेमिक में जो लोग तकलीफ में है कोविड के कारण, उनको वो मदद करें। अब ऑलरेडी वो पैसों की कमी से होकर गुजर रहे थे, पैसे नहीं थे। दूसरी ओर प्रभु कह रहा है तुझे बीज बोना है। वो लोगों के लिए जो दुख में है, तकलीफ में है कोविड के कारण, जिनके पास खाने पीने का पैसा नहीं, जिनकी नौकरी छूट गई है, उसके लिए तुझे हेल्प करनी है। वो दसमांश दे रही थी और एडिशनल और ज्यादा उसने कुछ पैसे जरूरतमंद लोगों के लिए देना शुरू किया। देखिए, बीज बोना जरूरी है, है ना। मेहनत भी कर रही है, जॉब करती है, जॉब से इनकम जो होती है वो पैसा पढ़ाई में लगा रही है, परिश्रम भी कर रही है, और साथ में जब प्रभु ने बोला एक्स्ट्रा बीज बोना शुरू किया, जब जरूरतमंदों के लिए भी वो पैसा दे रही है ये बहन। और जैसे ही उन्होंने पैसा एक्स्ट्रा जरूरतमंद लोगों के लिए देना शुरू किया, उनको नेक्स्ट वीक में एक ही सप्ताह के अंदर दूसरी एक टीचर की जॉब मिल गई। हालेलुया। उन्होंने जारी रखा बीज बोने का, और जो उसकी इनकम थी एटलीस्ट उनका खर्चा निकल सकता था, लेकिन उनको पैंतीस हजार डॉलर की जरूरत थी उनका एजुकेशन पूरा करने के लिए। अब पैंतीस हजार डॉलर लाए कहां से? ऐसे समय में भी जब इनको इतनी बड़ी जरूरत थी, उन्होंने प्रभु के काम के लिए टाइथ दस मांस भी देना जारी रखा और साथ में वे जरूरतमंदों को भी मदद करती गए, बीज बोती रहे। और उन्होंने फाइनेंस डिपार्टमेंट को कांटेक्ट किया कि अगर वो हो सके तो उनकी हेल्प करे, उनको फाइनेंस दिया जाए, उनको लोन दिया जाए। और परमेश्वर की दया से इनको पैंतीस हजार डॉलर मिल गए। हालेलुया। प्यारो, उन्होंने पैसा नहीं था तब भी परिश्रम भी किया और बीज बोया, दस मांस भी दिया, जरूरतमंदों को मदद भी करती रही। उनकी हर जरूरत की प्रभु ने चिंता करी। वो पैंतीस हजार डॉलर भी दिए गए और उन्होंने अपनी पढ़ाई पूरी करी और उनको ऐस, एक ऐसी कंपनी में जॉब मिली जहां उनकी जो सैलरी थी उससे भी डबल सैलरी की जॉब उनको प्रभु ने दिलवाई। हालेलुया। ये रियल गवाही, आप ऑनलाइन जाकर आप इनकी गवाहियों को सुन सकते प्यारो। लोरे था, परिश्रम किया, जॉब करते करते मेहनत करके पैसा कमाया, साथ में ग्रेजुएशन भी पूरा किया, साथ में प्रभु के काम के लिए बीज बोना, दस माउस देना, गरीबों को मदद करना भी जारी, जारी रखा। और प्रभु ने उनको आशीष दी। प्रभु उनके लिए द्वार खोलते गए, उनकी पढ़ाई भी पूरी करवाए, पैंतीस हजार डॉलर भी प्रभु ने दिलवाए और साथ में प्रभु ने अनुग्रह दिया, ऐसी जॉब दिलाई जो उनकी सैलरी अभी तक थी उससे भी डबल। हालेलुया। प्यारो, मुझे और आपको बीज बोना पड़ेगा। बोले, मुझे कुछ पाने के लिए बीज बोना है, मुझे पढ़ाई के लिए परिश्रम रूपी बीज बोना है, मुझे जॉब के लिए, मुझे बिजनेस के लिए भी आज बीज बोना है, मुझे दसमांश रूपी बीज बोना है, मुझे गरीबों को मदद, गरीबों को मदद करने के कर, करना, करना रूपी बीज बोना है। मुझे और आपको बीज बोना पड़ेगा प्यारो, तब जाकर मैं और आप कल कुछ पा सकेंगे। हालेलुया।
एक और गवाही देकर हम आगे बढ़ेंगे। सेनल करके ये बहन है, उनकी शादी हुई, हस्बैंड वाइफ कपल है, और थोड़े ही टाइम में इनके डिवोर्स हो गए, हस्बैंड वाइफ दोनों अलग। अब इनका एक बच्चा भी था, अकेली माँ बच्चे का पालन पोषण कर रही, इनके साथ उनका हस्बैंड अभी है लेकिन वो टाइम पर नहीं था। शादी के कुछ ही समय के अंदर ये दोनों अलग हो गए थे और इन्होंने एक सलून में काम करना शुरू किया एज ए हेयर स्टाइलिस्ट। और वो कहती है, मैं छः सात घंटे सलून में बैठ बैठी रहती थी लेकिन एक भी कस्टमर नहीं आता था। छः सात घंटे सलून में बैठी रहती थी, मेहनत करती थी, एक भी कस्टमर नहीं आता था, फिर भी उन्होंने मेहनत करना जारी रखा। एक दिन किसी ने उनको प्रभु यीशु के विषय में बताया। उनके साथ जो काम करने वाली बहन थी, जब उनको पता चला प्रभु यीशु के विषय में, इन्होंने प्रभु यीशु का स्वीकार किया और एक ही महीने के अंदर उन्होंने अपना जीवन प्रभु को दे दिया। और जैसे ही उन्होंने प्रभु को स्वीकार स्वीकार किया, धीरे धीरे क्लाइंट आना शुरू हो गए। और वो कहती है, मेरा काम थोड़ा थोड़ा चलने लगा और जैसे ही काम शुरू हुआ, मैं अपने बिजनेस के लिए बीज बोना मैंने शुरू कर दिया। वो कहते हैं, हर रोज डेली बेसिस पर मैं दस माउस देती थी। मान लो कोई दिन उनको 25 डॉलर का डॉलर की इनकम हुई तो वो 25 डॉलर में से 10 माउस निकाल कर अलग कर देती थी। छः सात घंटे बिना काम के बैठी रहने वाली ये बहन, एक टाइम ऐसा लाया प्रभु कि इनको कस्टमर को ना बोलना पड़ा, भाई मेरे पास टाइम नहीं है। ढेर सारे कस्टमर प्रभु उनके पास लेकर आने लगे। हालेलुया, हालेलुया। आप बीज बोओगे, कल जाकर उसका फल प्रतिफल जरूर पाओगे। अगर आपको अपने बिजनेस में लग रहा है मैं मेहनत कर रहा हूं लेकिन कुछ नहीं पा रहा, अब मेहनत भी जारी रखे और बीज भी बोना जारी रखे। आमीन। कल जाकर उसका प्रतिफल जरूर मिलेगा। ये बहन बोलती है, डेली बेसिस पर मैं जब बीज बोती गई, दसमांश निकालती गई, मेहनत करते रहे, प्रभु ने उनको उनके बिजनेस को बढ़ाया और इतना अच्छा समय आया कि उनको क्लाइंट को भी उनको ना बोलनी पड़ी। और यही समय में ये अकेली थी, डिवोर्स हो चुका था, लेकिन प्रभु उनके हस्बैंड को भी वापस लेकर आए। हालेलुया। प्रभु ने उनके हस्बैंड को भी अच्छी जॉब दिलवाई और दोनों ने मिलकर, देखिए प्रभु कहां से कहां ले जाता है। ये दोनों ने मिलकर प्रभु ने उनको इतनी बड़ी आशीष दी, इतनी अच्छी आशीष दी कि दोनों ने मिलकर अपने खुद का घर भी खरीदा। हालेलुया।
आज उनके पास खुद का घर है, उनके हस्बैंड की ही इतनी अच्छी इनकम है कि आज उनको काम करने की जरूरत नहीं है। वो अपने बच्चों के साथ, अपने हस्बैंड के साथ आनंद से जी रहे हैं। हालेलुया। एक समय था छह सात घंटे अपने बिजनेस में वो निष्फलता को देखती थी, सलून में खड़ी होकर सोचती थी मैं क्या करूंगी, अकेली माँ, मेरे बच्चे को क्या खिलाऊंगी। लेकिन उन्होंने यीशु का हाथ पकड़ा और यीशु के नियमों के अनुसार बीज बोना शुरू किया, परिश्रम किया, दसमांश दिया और वही समय से प्रभु ने उनको उठाना शुरू किया। जब से बीज बोने लगे फल आना शुरू हो गए। हालेलुया। एक टाइम छह सात घंटे कुछ नहीं आता था, अब उनकी इनकम शुरू हो गई, इतने क्लाइंट कि उनको ना बोलना पड़ा। वहां से उठाकर प्रभु ने उनको खुद का बड़ा घर भी दिलवाया। आप ऑनलाइन जाकर देखना, वो घर वगैरह सब कुछ बताया। इतना बड़ा घर दिया, आज वो अपने हस्बैंड के साथ, परिवार के साथ आनंद से ले रह रहे। हालेलुया। आप अगर अपने बिजनेस में निष्फल जा रहे हैं, परिश्रम करना, परिश्रम रूपी बीज बोना और दसमांश रूपी बीज बोना जारी रखे, कल जाकर फल जरूर लगेगा। आमीन। हालेलुया। सभोपदेशक ग्यारहवां अध्याय प्लीज निकालिए। सभोपदेशक ग्यारहवां अध्याय, पहली, चौथी और छठवीं आयत हम पढ़ेंगे। सभोपदेशक अध्याय ग्यारह और पहली आयत। प्रभु का वचन कहता है, अपनी रोटी जल के ऊपर डाल दे, क्योंकि बहुत दिन के बाद तू उसे फिर पाएगा। हालेलुया। रोटी मतलब अनाज, बीज। प्रभु कहता है तू डाल अपना बीज, आज बीज डालेगा, कल जाकर तुझे फल मिलेगा। कहता है वचन, क्योंकि बहुत दिन के बाद तू उसे फिर पाएगा। अब उल्टा करो, सब यहां पर है ना, अब उल्टा करो। रोटी अगर नहीं डालते, मतलब बीज नहीं डालते, तो क्या होगा? कुछ नहीं मिलेगा। आज आप बो रहे हो प्यारो, अगर नहीं बोते, आज से बोना शुरू करें। आमीन। चौथी आयत हम पढ़े, जो वायु को ताकता रहेगा, बोलिए, जो वायु को ताकता रहेगा वह बीज बोने न पाएगा, और जो बादलों को देखता रहेगा वह लवने न पाएगा। मतलब समझते हो, प्रभु का वचन कहता है जो वायु को ताकता रहेगा वो भी अभी पवन आएगा जोरदार नहीं, अभी नहीं बोना है, अभी बैठा रहता हूं, अभी बादल नहीं, अब बारिश आएगी नहीं आएगी पता नहीं, अभी नहीं बोना है। मतलब जो बहाने बता बनाता है, आज नहीं बोना है कल बोऊंगा, आज पढ़ाई नहीं करनी है कल करूंगा, सुबह नहीं करनी है शाम को करूंगा। जो वायु को देखेगा, बादलों को देखेगा, परिस्थिति को बहाने बनाएगा, वो कुछ नहीं पाएगा। प्यारो, आप अपनी पढ़ाई के लिए, अपनी जॉब के लिए, अपने बिजनेस के लिए अगर एक्सक्यूज बनाते हो, बहाने बनाते हो, तो आप कुछ नहीं पाओगे। प्रभु का वचन कहता है जो वायु को ताकता रहेगा वो ताकता ही रहेगा, कुछ पाएगा नहीं। प्यारो, हमें सिर्फ बैठे नहीं रहना है, बहाने नहीं बनाना है, हमें बीज बोना शुरू करना है। छठवीं आयत हम पढ़े, सभोपदेशक ग्यारह और छह। भोर को अपना बीज और सांझ को भी अपना हाथ न रोक, क्योंकि तू नहीं जानता कि कौन सा सफल होगा, यह या वह, या दोनों के दोनों अच्छे निकलेंगे। हालेलुया। प्रभु का वचन कहता है, बोले भोर को अपना बीज बो और, और सांझ को भी अपना हाथ न रोक। अपने हाथों को उठाए और कहे, प्रभु तू मेरे हाथों को ऐसा अनुग्रह दे कि सुबह और शाम को अच्छे बीज बोता रहे। हमारा काम है बीज बोना प्यारों। कोई सफल होगा नहीं होगा, वो सिर्फ सोचने रह-, रहने से कुछ नहीं होगा। सफल होना ना होना परमेश्वर के हाथ में है। हमारा काम है बीज को बोते रहना, वो बीज के ऊपर अपनी आशीष को उंडेलेगा। आमीन। गलाती छः सात और नौ हम पढ़ेंगे। गलातियों छठवां अध्याय सात से लेकर नौवीं आयत तक। गलाती छठवां अध्याय और सातवीं आयत। ओके, मैं समय बचाने के लिए यहाँ पढ़ता हूँ, अगर नहीं मिला है तो आप इसे सुनिएगा। धोखा न खाओ, परमेश्वर ठट्ठों में नहीं उड़ाया जाता, क्योंकि मनुष्य बोले जो कुछ बोता है वही काटेगा। आलस बो रहे हो, कल जाकर ऐसा ही कुछ काटोगे, निष्फलता। लेकिन आज परिश्रम बो रहे हो, कल जाकर सफलता को काटोगे। आमीन। प्रभु का वचन कहता है जो बोता है वही काटेगा, जो बोया है वो ही कल को काटना है। नेक्स्ट आज आठवीं आयत, क्योंकि जो अपने शरीर के लिए बोता है वह शरीर के लिए विनाश की कटनी करेगा, और जो आत्मा के लिए बोता है वह आत्मा के लिए अनंत जीवन की कटनी करे। और एक आयत हम पढ़े भजन संहिता एक सौ छब्बीस पांच और छह। भजन संहिता एक सौ छब्बीस पांचवा अध्याय, सॉरी पांच, पांच से लेकर छठवीं आयत। भजन संहिता एक सौ छब्बीस पांच। आए मिलकर पढ़े, जो आंसू बहाते हुए बोते हैं वे जय जयकार करते हुए लौने पाएंगे। हालेलुया। ये प्रभु की प्रॉमिस है। अगर आज से आप बोना शुरू करोगे अपने परिवार के लिए, अपने खुद के जीवन के लिए, अपनी नौकरी के लिए, अपनी स्टडी के लिए, अपनी जॉब, जॉब के लिए, या तो अच्छी जॉब पाने के लिए, या तो जॉब में आप बढ़ोतरी पाओ उसके लिए, अपने बिजनेस के लिए, आप आज ठान से ठानते हो भले मुझे तकलीफ पड़े मैं बोऊंगा, मेरी कमी घटी में भी मैं बोऊंगा, मैं परिश्रम रूपी बीज बोऊंगा, मैं दसमांश रूपी बीज बोऊंगा, मैं गरीबों की मदद रूपी बीज बोऊंगा। आप अगर आज ठानते हो कि भले मुझे कष्ट पड़े लेकिन मैं बीज बोना जारी रखूंगा, प्रभु का वचन कहता है जो आंसू बहाते हुए बोते हैं वे जय जयकार करते हुए लौने पाएंगे। हालेलुया। आज दुख होगा, सोलह घंटा डॉक्टर इवेंजलिन जब पढ़ती होगी, कमर दर्द करती होगी ना, उसको भी मन होता होगा लाओ ना मोबाइल लेकर बैठू, पूरी दुनिया सोशल मीडिया देखती है, वीडियोस देखती है। फालतू की बातों में उन्होंने टाइम जाहिर नहीं किया प्यारो। उन्होंने सोलह घंटा मेहनत की, कड़ी मेहनत की, दुख के साथ बीज को बोना जारी रखा। प्रभु ने आज उनको ऊंचाइयों पर बिठाया। हालेलुया। कष्टों के साथ जो बोते हुए जय जयकार करते हुए आएंगे। हालेलुया। नेक्स्ट आयत हम पढ़े छठवीं आयत, चाहे बोने वाला बीज लेकर रोता हुआ चला जाए, परंतु वह फिर पुलिया लिए जय जयकार करता हुआ निश्चय आएगा। हालेलुया। हम में से कितने ढेर सारे फल पाना चाहते हो? पुलिया, पुलिया मतलब पूरा बंच।
बीज बोते हो, एक बीज में से कई सारे फल उगते हैं ना। परमेश्वर आपके कष्टों के साथ बोए हुए एक एक बीज को आशीषित करेंगे, आप पुलिया लेकर वापिस आओगे। आमीन। नहीं सिंसियर बने, नहीं मुझे सिंसियर बनना है, आपको सिंसियर बनना है। मैं क्या बोल रहा हूं आज? मैं ऐसा तो कुछ नहीं बोल रहा ना ताकि मैं कल जाकर निष्फलता रूपी कड़वा बीज खाऊंगा, कि मैं आज ऐसा कुछ बोल रहा हूं ताकि मैं कल जाकर सफलता को पाऊंगा। मैं क्या बोल रहा हूं? मुझे अवेयर रहना है, जागरूक रहना है मेरे व्यक्तिगत जीवन के लिए, मेरे परिवार के लिए, मेरे अभ्यास के लिए, मेरी जॉब के लिए, बिजनेस के लिए, हर एक क्षेत्रों के लिए मुझे जागरूक रहना है कि मैं क्या बो रहा हूं। मैं आज कुछ ऐसा बो ताकि कल जाकर मैं अच्छा फल पाऊं। आमीन। इसहाक ने जब बोया उसने क्या पाया? उत्पत्ति 26 और 12। उत्पत्ति 26 और 12। इसहाक के लिए लिखा है, जब उसने बोया तब क्या हुआ? उत्पत्ति 26 और 12 मिलकर पढ़े। फिर इसहाक ने उस देश में जोता और बोया और उसी वर्ष में 100 गुना फल पाया और यहोवा ने उसको आशीष दी। हालेलुया। यहोवा परमेश्वर आपके बीज को, आपकी मेहनत को, आपके परिश्रम को आशीष देने के लिए तैयार है। लेकिन क्या आज आप चाहते हो कि मैं बोना शुरू करूंगा मेरे जीवन के लिए छाई रूपी बीज? एक शुरुआत की सेवकाई में एक भाई के लिए हम बार बार दुआ करने जाते थे। इतनी अच्छी जॉब उनको प्रभु ने दी थी, बहुत अच्छी जॉब, लोग ढूंढने पर भी ना पाए, अच्छा खासा पगार वो समय में उनके पास। वो समय में जब गाड़ी बहुत रेयर थी, उनके पास गाड़ी थी। हमें कभी कभार सेवकाई के लिए भी वो कार देते थे। लेकिन उन्होंने अपने जीवन में शरीर को जो भाता था, उत्तम अमृत, अमृत नहीं दारू, वो डालना जारी रखा। और एक समय इतना खराब उनके जीवन में आया, अच्छी खासी जॉब, अच्छी खासी पोस्ट, उनकी वाइफ, इवन प्रभु ने उनको बच्चे की आशीष दी, बेटे रूपी आशीष, लेकिन वो भाई के जीवन के ठिकाने नहीं थे। बस वो दारू में ही पड़े रहते थे। हम जब उनके घर जाए तब पूरा एकदम ऊपर ऊपर तक लेवल चढ़ा होता था। उनको बोलने का भान नहीं रहता था, खाने पीने का भान नहीं रहता था। उनकी इवन मम्मी को वो मारते थे, अपनी वाइफ को वो मारते थे। पूरा जीवन उनका खराब हो गया, बिगड़ गया, क्योंकि उनको उन्होंने शरीर के लिए बोया।
और एक दिन वे हाईवे पर जा रहे थे और पीकर ही साथ चला रहे होंगे, पता नहीं, दो ट्रक के बीच बीच में उन्होंने बाइक डाल दी। वहीं पर उनका बड़ा एक्सीडेंट हुआ, ऑन द स्पॉट वे एक्सपायर्ड हो गए, ऑन द स्पॉट. उनकी वाइफ विधवा हो गई, उनका छोटा बेटा बिना पापा के बड़ा हुआ। उनके मम्मी वो जब थे तब ये इन, इनको इतना परेशान करते थे, इनको जो ओल्ड एज होम होता है वहां जाकर रहना पड़ता था। उन्होंने शरीर के लिए बोना जारी रखा, पाप, दारू, व्यसन। एक दिन विनाश की कटनी काटी। आई आज प्रभु को कहे, प्रभु तू मुझे अलर्ट कर, अवेयर कर, जागरूक कर, मैं आज ऐसा कुछ भी ना बोऊं जो कल जाकर मुझे बड़ा नुकसान दिलाए, विनाश लाए। मैं आज ऐसा बोना चाहता हूं, इसहाक ने अच्छा बीज बोया, सौ गुना फल पाया। मैं ऐसा बोऊं प्रभु मेरे लिए, मेरे परिवार के लिए, कल जाकर मैं अच्छा फल पाऊं, सौ गुना फल पाऊं। आमीन, हालेलुया। प्यारो, इसहाक ने कोई बहाना नहीं बता बनाया। वो समय अकाल था, है ना, हमने पढ़ा था, अकाल था। उसने नहीं कहा प्रभु अकाल है, मैं कहाँ जो जोतने जाऊं। जोतना मतलब बैलों को या तो पशुओं को जोत कर पूरा खेत उसको तैयार करना है ना, और वो उसके बाद बीज बोना होता है। उसने प्रभु से नहीं कहा प्रभु अकाल है, पूरी जमीन सूख गई है, पानी पानी का एक बूंद नहीं दिख रहा, मैं कहाँ जोतूं, मैं कहाँ ये खेत को तैयार करूं, कहाँ बीज बोऊं, कोई बहाना नहीं। प्रभु भला अकाल है, मेरा काम है परिश्रम करना, मेहनत करना, बोना। मैं बोऊंगा प्रभु, मैं अगर नहीं बोऊंगा तो मैं बीज नहीं पाऊंगा। आप बहाना मत बना-, बनाए। शैतान को बहाने जब आपके पास लेकर आए, बोल दीजिए मैं कोई बहाना नहीं बता-, बनाऊंगा। ना अकाल का बहाना बनाया, ना कठोर जमीन हो गई थी बिना पानी के उसका बहाना बनाया, कुछ नहीं। उसने मेहनत की, बोया और प्रभु ने उसको सौ गुना दिया। हालेलुया। और फिर उसने कहा कि प्रभु तू रहोबोत का खुदा है जिसने मुझे फैलाया है, बढ़ाया है। वही रहोबोत का खुदा आपके साथ है, आपको फैलाने के लिए, आपको बढ़ाने के लिए। लेकिन शर्त ये, जरूरत ये है कि मैं और आप बोए, बहाने ना बनाए, टाइम वेस्ट ना करे। हम बोए जैसे इसहाक ने बोया। जब बोओगे, जो बोने जी, जो भी बीज आपने बोया है वो बीज के अनुसार जो आपको मिलना चाहिए उतना नहीं, आप ढेर सारी पुलियों को लेकर वापिस आओगे। आमीन। बोओगे कम लेकिन आशीष प्रभु जरूर देगा। आमीन। प्रभु भरपूरी की आशीष देने वाला प्रभु है। वो नाप करने, आपने दो दाने बोए, मैं तुझे दो ही आशीष दूंगा। प्रभु ऐसा नहीं है, वो पुलिया भर भर कर देने वाला खुदावंत है। सौ गुना दिया इसहाक को। बस हमें थोड़ा बोना है प्यारो, थोड़ी मेहनत, थोड़ा परिश्रम, थोड़ा अच्छे बीज, कल जाको, कल जाकर आपको आशीषों के वारिस बनाएंगे। आमीन।
यशायाह तीस और तेईस हम पढ़े जल्दी। यशायाह तीस और तेईस। प्रभु आपके सीड के ऊपर, बीज के ऊपर, जो भी आप बो रहे हो उसके ऊपर आशीष देने वाला खुदा है। यशायाह तीस और तेईसवीं आयत हम पढ़े। वह तुम्हारे लिए जल बरसाएगा कि तुम खेत में बीज बो सको और भूमि की उपज भी उत्तम और बहुतायत से होगी। हालेलुया, हालेलुया। आप जब बीज बोओगे प्रभु उत्ता, उत्तम से उत्तम उपज देगा। हालेलुया। वहां दो शब्द लिखे, भूमि की उपज भी उत्तम होगी और बहुतायत से होगी। मतलब जो फल मिलेगा वो सड़ा हुआ नहीं होगा, वो बेस्ट होगा। हालेलुया, उत्तम होगा। बोले उत्तम फल और बहुतायत रूपी फल। आमीन। जो भी बोया है उसके बदले दो प्रॉमिस आपको प्रभु दे रहा है। प्रभु आपको उत्तम आशीष देगा, आज जो आप अच्छे बीज बो रहे हैं उसके बदले, और बहुतायत से आशीष देगा। बोले उत्तम आशीष, बहुतायत की आशीष वो मेरी है। आमीन। प्रभु का वचन कहता है उस समय तुम्हारे जानवरों को लंबी चौड़ी चराई मिलेगी। ये ब्लेसिंग प्रभु ने देने की वाचा की है। प्यारो ध्यान से सुनिए आखिरी कुछ बातों को। बीज बोना जरूरी है, आज अच्छे बीज आप बो, लेकिन अगर उसको आशीष देने वाले खुदा को अपने साइड में रख दिया तो भले ही आप कितने भी बीज बोलो उसमें से कोई फल नहीं लगने वाला। आइए हम एक वचन पढ़े, यशायाह सत्रह और दस। यशायाह सत्रह दसवीं आयत और ग्यारहवीं आयत। क्योंकि तू अपने उद्धारकर्ता परमेश्वर को भूल गया। प्रभु का वचन कहता है क्योंकि तू अपने उद्धारकर्ता परमेश्वर को भूल गया और अपनी दृढ़ चट्टान का स्मरण नहीं रखा, इस कारण चाहे तू मन भाव ने पौधे लगाए और विदेशी कलम जमाए। आगे ग्यारहवीं आयत, चाहे रोपने के दिन तू उनके चारों ओर बड़ा बाड़ा बांधे और सवेरे ही को उनमें फूल खिलने लगे, तो भी ध्यान से सुनिए, तो भी संताप और असाध्य दुख के दिन उसका फल नष्ट हो जाएगा। फल नष्ट हो जाएगा। क्यों? कारण क्या है? क्योंकि तू अपने उद्धारकर्ता परमेश्वर को भूल गया।
परमेश्वर को भूल कर बोना नहीं प्यारो। चाहे आप कितना भी बीज बोलो, परिश्रम कर लो, दस माउस दे लो, पर परमेश्वर को आपके जीवन से आपने माइनस करके रखा है, उसको समय नहीं देते, उसकी आज्ञा के अनुसार नहीं जीते, उसका कहा नहीं करते, वचन नहीं पढ़ते, प्रार्थना नहीं करते, उससे बने नहीं, जुड़े नहीं। प्रभु का वचन कहता है क्योंकि आपने परमेश्वर को भुला दिया, इसलिए कहता है उसका फल नाश हो जाएगा। आपका फल कब टिका रहेगा? आप जब प्रभु में टिके रहोगे, आपका फल तब ही सुरक्षित रहेगा। आपकी मेहनत, आज जो भी अच्छा अच्छा बीज बो रहे वो तब ही सुरक्षित रहेगा जब आप प्रभु में बने रहोगे। ये लोग प्रभु को भूल गए और इसलिए प्रभु का वचन कहता है उसका फल नाश हो जाएगा। यिर्मयाह बारह और तेरह, जल्दी हम पढ़े। यिर्मयाह बारह और तेरह। प्रभु का वचन कहता है उन्होंने गेहूँ तो बोया पर कटीले पेड़ काटे। <laughs> बोया था तो कुछ अच्छा पाए कांटे। यहाँ पर वचन कहता उन्होंने गेहूँ बोया पर कटीले पेड़ काटे। उन्होंने कष्ट उठाया, परिश्रम भी किया, परंतु उससे कुछ लाभ न हुआ। यहोवा के क्रोध के भड़कने के कारण तो अपने खेतों की उपज के विषय में लज्जित हो। कई लोग आज अच्छी खासी पढ़ाई करके भी कुछ नहीं हासिल किए, मेहनत किया, परिश्रम किया, कुछ उनके हाथ नहीं लगा, निष्फलता ही देख रहे, निष्फलता ही चख रहे। क्यों? कि परमेश्वर को वो भूल गए। प्रभु का वचन कहता है गेहूँ बोया लेकिन कांटे आपने काटे, अच्छा बीज बोया लेकिन अच्छा कुछ फल नहीं आया। कि प्रभु ने आपको, प्रभु, प्रभु को आपने अपने जीवन से माइनस कर दिया। एक आखिरी बात कहकर हम पूरा करना चाहते हैं। निशा करके एक साउथ इंडियन हीरोइन हो गई। आप प्लीज उनका फोटो बताएँ, नहीं हम देखें रियल लाइफ एग्जाम्पल जिन्होंने परमेश्वर को माइनस किया अपने जीवन से, क्या फल पाया उन्होंने। बड़े बड़ी स्क्रीन करिए प्लीज। ये है निशा करके एक साउथ इंडियन हीरोइन। इन्होंने रजनीकांत के साथ, मोहन भाई के फेवरेट है, उन्होंने रजनीकांत के साथ काम किया और अव्वल मॉडल रही अपने समय की। इनके पास सब कुछ था, पैसा था, शोहरत थी, सफलता थी, वो अच्छे से अच्छे हीरो के साथ काम कर चुकी थी, लेकिन इन्होंने परमेश्वर को बाजू पर किया और पाप को जीवन में बोना शुरू किया। इन्होंने पैसों की इतनी भूख थी कि इन्होंने परमेश्वर की दृष्टि में जो नहीं अच्छा वो सब काम करने शुरू करे। इनका जीवन ऊपर से नीचे गिरता गया, गिरता गया। इनको एक असाध्य रोग लागू हुआ, बीमार पड़ी और जीवन के अंतिम पड़ाव में इनका एक फोटो हम बताना चाहते हैं। जीवन के अंतिम समय में इनकी ये दशा थी। जीवन के अंतिम समय में आप दशा देखें इनकी, देख रहे हो ना? थोड़ा बड़ा कर कर हम बताएंगे ताकि आप देख पाओ। राइट एरो दबाए तो हो जाएगा। प्यारो, ये इनके जीवन की अंतिम दशा थी। प्यारो, वो अपने जीवन के अंतिम पड़ाव में एक बड़ी हीरोइन रास्ते के किनारे पड़ी हुई थी और मैं एक्स्ट्रा नहीं बोल रहा, लिटरली उनके शरीर में कीड़े पड़े थे। उनका एक कजिन ब्रदर वहां से गुजर रहा था, उनको लगा ये फेस तो जाना पहचाना है, ये फेस उनको लगा कि भाई जाना पहचाना है। उनके कजिन ब्रदर ने भी उनका साथ नहीं दिया, उनके परिवार ने भी उनको छोड़ दिया और आखिर में एक एनजीओ ने इनका अंतिम संस्कार किया। आखिरी वक्त जब उनकी मृत्यु हुई, इवन उनका परिवार भी उनके साथ नहीं था। आखिरी वक्त उनको इस संसार से जब विदा हुई, एक एनजीओ ने उनका अंतिम संस्कार किया। ये इनकी अवस्था है, ये इनकी अवस्था है। हम गर्व नहीं कर सकते, हमारे पास जो भी है सब कुछ हो, लेकिन अगर ऐसा कुछ आज आप बो रहे हो जो प्रभु को पसंद नहीं है, आप कितने भी टॉप मोस्ट लेवल पर, ऐसे तो कोई मैं उदाहरण आपको दे सकता हूं, इतने सारे हीरोइन हीरो जो अव्वल थे, नाम शोहरत पैसा सब कुछ कमाया, जीवन का अंत उनका बहुत ही दर्दनाक और भयंकर था, क्योंकि उन्होंने परमेश्वर को भुला दिया। मेहनत भी करते थे दिन रात करियर को टिकाए रखने के लिए, लेकिन क्योंकि परमेश्वर उनके जीवन में नहीं था, बोया तो अच्छा फल, लेकिन कांटे कांटे।
उनके पास कुछ भी नहीं था जीवन के आखिरी पड़ाव में। प्यारो, अब ऐसा तो कुछ नहीं बोल रहे हैं ना। कल आप क्या खाओगे, कौन सा फल चखोगे, वो आज आप क्या बो रहे हो उसके ऊपर आधार रखता है। आपने अगर प्रभु को साइड में रखा, भूल गए, उसका सम्मान नहीं करते, उसकी सुनते नहीं, प्रभु के दासों की नहीं सुनते, आप ऐसा ही कुछ फल बो रहे हो। आप कांटे उगाने के लिए परिश्रम कर रहे हो आज, कल जाकर कांटे नहीं काटने प्यारो। हमें तो आशीषों का वारिस होने के लिए प्रभु ने बुलाया है। ऐसा ना हो हम हमारी गलतियों के कारण कल जाकर कांटे काटे। इन्होंने प्रभु को भुला दिया। नाम है, शोहरत है, पैसा है, लोग वाह वाह कर रहे हैं, सुपर मॉडल। उन्होंने पाप बोना शुरू किया और भयंकर कटनी काटी जीवन के आखिरी पड़ाव में। आप क्या बोल रहे हो प्यारो? आइए हमारी आंखों को बंद करें, अपने जीवनों के विषय में सोचे प्यारो। आपका कल, आज आप क्या बो रहे हो उसके ऊपर आधार रखता है। अगर आज आपने प्रभु को बाजू पर रखा है, कल गारंटी है प्रभु का वचन है और वो पूरा होकर ही रहेगा। आप कांटे ही पाओगे। आप अपने जीवन के विषय में सावध हो प्यारो, जागरूक हो कि मैं आज क्या बोल रहा हूं। बच्चों, क्या आप अभ्यास में परिश्रम रूपी बीज आज बो रहे हो? कल जाकर आपने बहुत ख्वाब देखे, मैं बड़ा होकर ये बनूंगा, ये बनूंगी, लेकिन परिश्रम कहाँ है? डॉक्टर इवेंजलिन 16 घंटे पढ़ रही थी, आप कितना पढ़ रहे हो? उन्होंने देखा मेरे माँ बाप ने सब कुछ न्यौछावर कर दिया, अपनी बाइक भी बेच डाली, मुझे पढ़ा रहे, मुझे भी मेहनत रूपी बीज को बोना है। उन्होंने मेहनत करी, आज अव्वल फिजियोथेरेपिस्ट है। मेहनत रूपी परिश्रम रूपी बीज को क्या बच्चों आप बो रहे हो? यूथ, क्या आप आज मेहनत रूपी परिश्रम रूपी बीज को बो रहे हो? अच्छी जॉब पाने, बिजनेस पाने के लिए सिर्फ दुआ काफी नहीं है प्यारो। दुआ के साथ, प्रार्थना के साथ प्रयत्न भी जरूरी है। बीज को बोना पड़ेगा। प्रभु का वचन कहता है जो आज आप बोओगे वो ही काटोगे। आप आलस बो रहे हो, टाइम वेस्टिंग रूपी बीज बो रहे हो, आप कल जाकर कौन सी सफलता रूपी फल को चखोगे? क्योंकि आपने बोया ही है कड़वा दाना।
अपने जीवन में पाप रूपी बीज को बो रहे हो, कल जाकर विनाश रूपी कटनी को काटने के लिए तैयार रहिए। वो भाई साहब दारू व्यसन रूपी पाप को बोते रहे, बोते रहे। मेरे पास अच्छी जॉब है, सब कुछ है, घर है, बंगला है, गाड़ी है, लापरवाह बने, पाप रूपी बीज बोते गए, बोते गए, को पता भी नहीं चला कब जाकर उनके जीव, जीवन भर जवानी में समाप्त हो गया। एक्सीडेंट में वो मारे गए। पाप रूपी बीज को बो रहे हो लापरवाह होकर, अपने जीवन में विनाश रूपी कटनी को काटने के लिए आप तैयार रहे प्यारो। कहिए प्रभु से, प्रभु तुम मुझे जागृत कर, परमेश्वर तू मुझे सावध कर, मैं मेरे जीवन में कौन से बीज को आज बो रहा हूं, तू मुझे उस विषय में सचेत कर प्रभु, मैं उस विषय में अंधेरे में न रहूं प्रभु। निशा करके साउथ इंडियन हीरोइन, नाम था, शौहरत था, रूप था, सब कुछ था, पाप रूपी बीज को बोती गई, बोती गई, आखिरी पड़ाव में सड़क के किनारे सड़ती हुई पाई गई। परमेश्वर को भुलाने का नतीजा, पाप रूपी फल बोने का, पाप रूपी बीज बोने का फल प्यारो। प्रभु कहता है आपने बोए तो गेहूं, लेकिन काटे हैं कांटे, क्योंकि आपने परमेश्वर को बाजू पर रख दिया है। आप में से कितने ऐसे लोग हो यहां पर बैठे ऑनलाइन सुन रहे, आपने प्रभु को भुला दिया है और आप आशा रखते हो अच्छे भी अच्छे फल की, कभी संभव नहीं होगा। आइए आज से कहिए प्रभु से, प्रभु तू मुझे अनुग्रह दे, मैं आज क्या बो रहा हूं, क्या बो रही हूं, उसके विषय में मैं सचेत हो जाऊं। प्रभु का आत्मा प्यारो आपसे व्यवहार कर रहा होगा और प्रभु आपको बता रहा होगा, बेटा बेटी तू ये जो बीज बो रहा है वो कड़वा दाना है, वो कड़वा बीज है, तुझे उससे निकाल फेंकना है। आज ही उससे निकाल फेंकिए प्यारो। आपको कल जाकर अच्छ-, अच्छा फल खाना है, अच्छे बीज को आज बोना शुरू करिए। मैं दो बातों के लिए आपको टाइम देता हूं, आप दो बातें प्रार्थना में मांगिए। पहली बात, कौन से कड़वे दाने आप बो रहे हो, प्रभु की आत्मा आपको बताए। और दूसरी बात, कौन से अच्छे बीज आपको बोने हैं वो प्रभु की आत्मा आपको बताए। मैं थोड़ा वक्त आपको देना चाहता हूं, आप खुद प्रार्थना करिए, शांत नहीं बैठे रहना प्यारो। कल आपका क-, कैसा होगा वो आज के ऊपर आधार रखता है प्यारो। आज आप क्या बोओगे, क्या कौन से कड़वे दाने दूर करोगे, उसके ऊपर कल आधार रखता है प्यारो। आज का इस समय अगर आपने जाहिर कर दिया, वेस्ट कर दिया, लापरवाह रहे, इस बातों को इग्नोर किया प्यारो, कल आप प्रतिफल भी वैसा ही पाओगे। आज दो बातें मांगे प्रभु से, कहिए प्रभु मैं कौन से कड़वे दाने आज बो रहा हूं, बो रही, तू मुझे बता प्रभु।
तू मुझे बता प्रभु। और दूसरा ये मांगे प्रभु से, प्रभु तू मुझे अनुग्रह दे कि आज से मैं अच्छे बीज बोना शुरू करूं। मैं आपको थोड़ी मिनट्स देना चाहता हूं प्यारो, आप मन में दुआ करें। आए अपने स्थान पर प्यारो खड़े हो जाए। अगर कोई ऐसे कड़वे दानों के विषय में, बीज के विषय में प्रभु ने आपको बताया जो आप बो रहे थे अभी तक, आप प्रभु से कहिए प्रभु तू मुझे क्षमा कर। आपने कोई पाप रूपी बीज को बोया है, आप माफी मांगे। आपने आलस रूपी बीज को बोया है, माफी मांगे। बहाने बनाने रूपी बीज को बोया है, माफी मांगे। कड़वाहट रूपी बीज को बोया है, माफी मांगे प्यारो। आपको जहां कहीं लग रहा है मेरे जीवन में मैंने कोई भी गलत बीज को बोया है, बोती रही हूँ, बोता आया हूँ, तो उसके लिए क्षमा मांगे। कहिए प्रभु से, प्रभु तू मुझे माफ कर, मैंने जहां पर भी आपको नहीं पसंद ऐसे बीज को बोया हो, प्रभु तू मुझे क्षमा कर, तू मुझे माफ कर प्रभु। और ये दुआ मैं बोल रहा हूँ प्यारो, आप ये दुआ मेरे पीछे पीछे बोलेगा। जब मैं मेरा नाम लूँ क्रिस्टोफर, तब आप अपना नाम रख कर ये दुआ मेरे पीछे दोहराएगा। प्यारे परमेश्वर, प्रभु यीशु के नाम में मैं क्रिस्टोफर आपके चरणों में आता हूँ। मैं मेरे लिए और मेरे परिवार के लिए क्षमा मांगता हूँ। मैंने जहाँ कहीं भी लापरवाह होकर कोई भी गलत बीज को बोया है, कड़वे बीज को बोया है, आपको जो नहीं पसंद था वो किया है, प्रभु आप मुझे क्षमा करिए। अगर मैंने बीज बो, अगर मैंने बीज नहीं बोया इसहाक के जैसे मैंने बीज बोना पसंद न किया हो, मेहनत न करी हो, आप मुझे क्षमा करिए। प्रभु, मैं आज आपके पास आकर मेरे लिए और मेरे परिवार के लिए क्षमा माँगता हूँ। मुझे माफ करिए प्रभु, मुझे क्षमा करिए परमेश्वर। ऐसे कोई भी बीज मैंने बोए हैं जो कल जाकर विनाश की कटनी ला सकते हैं, नुकसान ला सकते हैं, असफलता ला सकते हैं, पारिवारिक झगड़े खड़े कर सकते हैं। प्रभु, मैं माफी माँगता हूँ, आप मुझे क्षमा करिए, आप मुझे माफ करिए। कहीं पर भी परमेश्वर मैंने आपको बुलाया हो, बाजू पर रखा हो, मैं माफी माँगता हूँ, मुझे क्षमा करिए, मुझे माफ करिए परमेश्वर। यीशु मसीह के लहू में मुझे धोकर शुद्ध करिए, क्योंकि आपका वचन कहता है जहाँ तक पृथ्वी रहेगी वहाँ तक बोना और काटना होता रहेगा। प्रभु, आपने ये नियम ठहराया है बोने और काटने का। प्रभु, मुझे क्षमा करिए अगर मैंने कड़वे दाने बोए हैं, अगर मैंने अच्छे दाने नहीं बोए, अच्छे बीज नहीं बोए, मैं आज माफी माँगता हूँ, मैं आज क्षमा माँगता हूँ। लेकिन आज मेरी दुआ है प्रभु, आज मैं प्रार्थना करता हूँ, जैसे इसहाक ने अकाल के समय में भी बहाना न बताते हुए बीज बोया, मेहनत की, अच्छा बीज बोया। आज मैं प्रार्थना करता हूं, ऊँची आवाज में कहे, आज मैं प्रार्थना करता हूं प्रभु यीशु के नाम में, आज मुझे आप अनुग्रह दीजिए प्रभु, इसहाक के समान मैं आज से मेरे जीवन के लिए, मेरे परिवार के लिए, मेरे अभ्यास के लिए, मेरी नौकरी के लिए, मेरे बिजनेस के लिए, मेरे भविष्य के लिए, मेरे आत्मिक जीवन के लिए, मेरी सेवकाई के लिए प्रभु अच्छे बीज बोना शुरू करो। आज से पवित्र आत्मा आप मुझे अच्छे बीज बोना सिखाइए। और आज से पवित्र आत्मा आप मुझे सचेत रखे कि मैं ऐसे कोई भी बीज मेरे जीवन में न बो जो कल जाकर कड़वे फल ला सकते हैं। मैं पवित्र आत्मा आज आपकी सहायता मांगता हूं यीशु मसीह के नाम में, यीशु मसीह के नाम में आप मेरी सहायता करिए ताकि मैं रहोबोत के परमेश्वर, जैसे आपने इसहाक ने जब बीज बोया सौ गुना फल पाया, मेरे जीवन में भी सौ गुना फल भरपूर आशीषों को मैं देख पाऊं। प्रभु आज मुझे अनुग्रह दीजिए कि मैं आंसुओं के साथ, कष्टों के साथ, तकलीफ पड़े फिर भी बीज बोना जारी रखूं, ताकि कल जाकर जय जयकार के साथ बहुतायत से फल पाकर, पुलिया लेकर, भरपूर आशीषों को लेकर मैं वापिस आऊं। प्रभु यीशु के नाम में यह अनुग्रह आप मुझ पर होने दीजिए। प्रभु यीशु के नाम से हमारी ये दुआ है, आप कबूल करें प्यारे परमेश्वर, प्रभु यीशु के नाम में, आमीन। आंखें बंद ही रखिए प्यारो। अगर आपको लगता है कि अभी तक ऐसा कोई बीज आपने बोया है जो बहुत ही कड़वे फल ला सकता है, तो अब उसका क्या? अभी तक आप अलर्ट नहीं थे, जागरूक नहीं थे, सचेत नहीं थे, आपने नहीं बोना चाहिए ऐसे बीज बोया। परमेश्वर वो परमेश्वर है जिसने वचन दिया है। अगर आप विश्वास से इस पहाड़ को कहोगे कि उखड़ कर समुद्र की गहराई में जा गिर, तो वैसा ही होगा। प्रभु भूतकाल की भूलों को मिटाकर नया भविष्य देने वाला खुदा है। जब कोई भी गलतियां करके प्रभु के पास आया, प्रभु ने न सिर्फ उसको क्षमा करी, लेकिन उस कड़वे बीज का जो फल उन पर आने चाहिए था वो भी मिटा दिया। प्यारों, प्रभु ने उनको उनकी गलतियों की सजा से छुड़ाया। प्रभु ने आपके हर एक कड़वे बीज का कड़वा फल खुद चख लिया है प्यारो, क्रूस पर।
और वो आपको आपके भूल गलतियों के कारण, कड़वे बीज जो बोए उसके कारण जो गलत फल आपके जीवन में आने वाले होंगे, आपको वो ही छुड़ा सकता है प्यारों, क्योंकि उसने आपकी हर एक गलतियों की सजा खुद भुगत ली है। हर एक कड़वे बीज जो मैंने और आपने बोए उसका कड़वा फल यीशु ने खुद क्रूस पर चख लिया है प्यारो। और इसलिए आपको वो कड़वे फल खाने की आवश्यकता नहीं है। आपको सिर्फ उसके पास जाना है, आपको सिर्फ क्षमा करना है, और वो कड़वे बीज जो आज तक बोए थे उसकी कड़वी असरों से प्रभु आज आपको छुड़ाएगा प्यारो, आज आपको मुक्त करेगा प्यारो। आप कहिए प्रभु से, प्रभु मेरे कड़वे बीज जितने भी कड़वे बीज मैंने बोए उसकी कड़वी शिक्षा तूने क्रूस पर ले ली है, और इसलिए वो शिक्षा मुझ पर नहीं आने वाली प्रभु। आज मैं विश्वास से घोषित करता हूं। और प्यारो, अब से अलर्ट रहिएगा, अब से सचेत रहिएगा। आइए हम मिलकर दुआ करें। परमेश्वर, मैं यीशु मसीह के नाम से आपके चरणों में आता हूं। परमेश्वर, हमने जाने अनजाने में हमारे जीवनों में ऐसे कड़वे कोई भी बीज आज तक बोए हो जो हमारे जीवनों में कोई भी भयंकर परिणाम ला सकते हैं, कड़वे फल ला सकते हैं, तो आज हम एकजुट होकर उस हर एक कड़वे बीज की शापित असरों को, कड़वी असरों को, हर एक के हर एक वो कड़वे दाने जो हमने बोए उसकी शापित असरों को हम हर एक के जीवन से, हमारे परिवार से, हमारी नौकरी से, हमारे बिजनेस से, हमारे करियर से, हमारे बच्चों के जीवन से, हमारे भविष्य से, हर एक जगह से हम उसे यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में निष्फल करते हैं। इन जीसस से, इन जीसस से, इन जीसस से उसकी शापित असरों को हमारे जीवन से हम तोड़ डालते हैं। हालेलुया, हालेलुया। धन्यवाद करें प्यारो प्रभु का, जिन्होंने हमारे बोए हुए कड़वे बीज की हर एक कड़वे परिणामों को अपने ऊपर ले लिया, ताकि हमें वो कड़वे परिणाम भुगतने न पड़े, कड़वे फल न खाने पड़े। उस यीशु का धन्यवाद करें प्यारो। Thank you प्रभु यीशु, thank you यीशु, आपने हमारे हर एक कड़वे बीज के कारण आने वाले कड़वे परिणाम, कड़वे फल को क्रूस पर चख लिया प्रभु, ताकि उससे हमें चखने ना पड़े प्रभु। हम आपके नाम का धन्यवाद करते हैं, हम आपके नाम का धन्यवाद करते हैं। लेकिन प्रभु अब से हमें अनुग्रह दीजिए, हम गंभीरता के साथ जिए कि हर रोज सुबह शाम हम क्या बो रहे प्रभु, ऐसा कुछ भी नहीं बोने के लिए अनुग्रह दीजिए जो विनाश की कटनी की ओर हमें ले जाए। Thank you, आज आपने हमसे बात करी, हम धन्यवाद देते हैं। जो भी सिखाए हम भूल न जाए, जीवन में अमल में लाए प्रभु, ऐसा अनुग्रह हम पर होने दीजिए। हमारी दुआ प्रभु यीशु के नाम से है प्यारे पिता, आप कबूल करें, मिलकर बोले आमीन।